तो himachal pradesh में विधानसभा चुनाव के लिए आज वोट, वोट डाले जा रहे हैं। आम जनता के साथ साथ सभी पार्टियों के बड़े नेता भी मतदान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर, बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, साथ ही कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह, हिमाचल के पूर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल और कांग्रेस नेता आनंद शर्मा वोट डालते आपको नजर आएँगे। ये छह तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आम जनता के साथ himachal pradesh में जो दिग्गज नेता है उन्होंने भी आज वोटिंग की है। सबसे पहली तस्वीर देखिए, हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर आपको नजर आएँगे, साथ ही बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा भी यहां पर वोट डालते आपको नजर आ रहे हैं। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर हैं। तो इस वक्त himachal pradesh के हमीरपुर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे सहयोगी रवि त्रिपाठी। रवि, हिमाचल में वोटरों का कैसा जोश दिख रहा है और साथ ही एक और सवाल है, सियासी नजरिए से हिमाचल कितना महत्वपूर्ण है बीजेपी और कांग्रेस के लिए?
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले आपके पहले सवाल का जवाब दें कि हम्म। कितना उत्साह है। तो आमतौर पे पहाड़ में देखते हैं कि पहाड़ में सुबह वोटिंग होती है 10-11 बजे तक ज्यादा, फिर दोपहर में चूँकि धूप तेज होती है लोग घर से कम निकलते हैं, दो ढाई बजे के बाद वोटिंग हुई। तो अभी 28 से 30% की वोटिंग हो चुकी है, 12 बजे तक का जो आंकड़ा आया था। और ये रिकॉर्ड जाता है, देखिए 70% से अबव वोटिंग होती है आमतौर पे हिमाचल पे। अगर वोटिंग कम हुई तो उसका भी कहीं ना कहीं कारण माना जाएगा कि सरकार को लेकर बहुत निराशा है या फिर सरकार को बदलने को लेकर कोई उत्साह नहीं है। दो तरह की बातें की जाती है। तो हिमा-, हिमाचल का वोटर उत्साहित है, बूथ तक जा रहा है और दोनों तरह की बात कर रहा है। एक कह रहा है कि मोदी जी पर उसको बहुत भरोसा है, विकास हुआ है, डेवलपमेंट के काम हुए हैं, कोरोना टाइम में उन्होंने मदद की है। दूसरे लोग कह रहे हैं कि भाई बेरोजगारी बहुत है, महँगाई बहुत है, ओल्ड पेंशन स्कीम हमें चाहिए, उसके आधार पर वोटिंग कर रहे हैं। तो दो अलग-अलग मुद्दे हैं। एक तरफ बात की जा रही है कि कहीं ना कहीं राज बदलेगा, दूसरे तरफ मोदी जी ने कहा था कि नहीं भाई जो रिवाज है उसको बदलिए आप, कि हर 5 साल पर सरकार बदले। जैसे उत्तराखंड में सरकार, अ, अ, रिगेन किया, बीजेपी दोबारा रिपीट करके आई, उत्तर प्रदेश में बीजेपी रिपीट कर कर आई, तो हिमाचल में भी बीजेपी रिपीट हो, डबल इंजन की सरकार रहती है तो डेवलपमेंट का काम होता है, ये बीजेपी ने समझाया था और मोदी जी ने समझाया था। दूसरी बड़ी बात सियासी समीकरण का बात है और सियासत पर कितना असर पड़ने वाला है। तो बीजेपी के लिए गुजरात और हिमाचल दोनों उतना ही मायने रखता है। देखिए गुजरात में अगर प्रधानमंत्री मोदी का इलाका है, वो गृह क्षेत्र है, अमित शाह का गृह क्षेत्र है, तो हिमाचल जो है बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा का गृह क्षेत्र है और उनके लिए भी उतना ही कहीं ना कहीं उनका दाव लगा हुआ है। इसलिए उन्होंने बड़ी मेहनत की है इस इलाके में आकर, अपने इलाके में मेहनत की, लगातार कैंपेन किया है। अगर हिमाचल गलती से पार्टी के हाथ से चला जाता है तो ये कहा जाएगा कि बीजेपी अध्यक्ष का जो इलाका है, गृह क्षेत्र है, वो अपने आप को नहीं बचा पाए। कांग्रेस के लिए है कि कांग्रेस को अपना खाता बढ़ाना है। कांग्रेस चाहेगी कि दो राज्यों तक जो सिमटी हुई है कांग्रेस, जो अगले साल लग रहा है कि उनसे राजस्थान हो सकता है, जा सकता है, छत्तीसगढ़ जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में एक एक, एक जगह तो सरकार आए। कर्नाटक इसके बाद चुनाव होने वाला है, तो कांग्रेस के लिए है कि गेन करना है। भारत जोड़ो यात्रा से भी कांग्रेस इस बात को जोड़ के देखेगी। मल्लिकार्जुन खड़गे का खाता भी खोला हुआ माना जाएगा कि पहले अध्यक्ष बने और अंत ही एक, एक राज्य में सरकार आई। और दूसरी तरफ कहीं ना कहीं नड्डा पर भी सवाल खड़ा होगा अगर सरकार नहीं बनती है तो, और अगर बनती है तो नड्डा साहब की जय जय होगी। उनको एक्सटेंशन का जो, जो राह है, उनका जो अध्यक्ष पद का एक्सटेंशन होना है, उसकी राह भी आसान होगी।
बिल्कुल, तो जो ये एक मुकाबला जो हो रहा है, सियासी नजरिए से भी ये मुकाबला काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि दोनों पार्टियों ने हम देखें तो पूरी ताकत लगाई हुई है जीत के लिए। तो अब देखना होगा कि ये जो परंपरा है ये बदलती है या नहीं। फिलहाल शुक्रिया रवि इस पूरी जानकारी के लिए।